तो गाईस आपने एक दम सही ज़़ा कम क्लिक के आज हम बात करने वाले वन प्लस सेवन के लिगत। कि हमें oneplus के अंदर क्या चीजे देखने मिलेगी क्या कि सीजे नहीं देखने मिलेगी तो इस वीडियो को वेंट दग देगी और चैनल को सब्सक्राइब करें भी नमज़ जई का और अगर आप oneplus के फैन है तो इस वीडियो को एक लाइक करना दो बनता एक तो चिलिए वीडि नलू क्या नहीं इसके स्क्रीन की के वन प्ल्टस के लागों लिएका स्क्रीस कि और ऊप्लेश Щ weit रहे मिलेगा वर्ल का फास्टेस के मिलेगा का सबसे सबसे पर आगे देखते कि क्या 0.1 हो जाएगा देखते क्या होगा किता फास्ट कर देता है वनप्लस अपने सेलफी कैमरा को तो वह तो फून आने के बाद ही पता चलिएगा पर वनप्लस ऐसा दावा कर रहा है कि वनप्लस आने आपको वर्ल्ड का सबसे फास्टेस फिंगर प्रिंट सेंसर देखने मिलेगा अब अगला अगला स्पेसिपिकेशन साइब स्पेसिपिके और ऐसा भी दावा कर रहा है कि वनप्लस में 5G सपोर्ट ले गया पर अभी तक इंडिया में 5G आने का अब देखते क्या होगा क्या नहीं कि सच में इंडिया में इतने जल्दी 5G आ जाएगा मुझे तो नहीं लगता है कि विस सैमसंग भी दावा कर रहा था और वनप्लस सब्सक्राइब के साथ 2.84 GHz की स्पीड और एड्रिनॉस्टिक स्पूर्टी जीप्यू के साथ तो यह था इसके प्रोसेसर के पुरी डिटेल प्रोसेसर में तो कोई भी कंजूसी नहीं एकदम अच्छा लेटेस्ट प्रोसेसर दिया है फास्ट है क्योंकि प्रोसेसर फोन क आप तक तक ठिक नहीं है फिर तो अब हम बात कर लेंगे कैमरा के बारे में केमरा भी आचका विद्क कम रेत रखेंगे और अगर अच्छा प्रोसेसर थे मिल चेह तूरे तो रहेगा इसमें आपको र हो Kal Bose सकता है चोपो कहीं देखने मिल जाते है ट्रिपल कैमरा जो कि एक रहेगा 48 MP2 MP3 ऑफ सोच सकते है जो डियर कैमरा कितना धासु निकलने वाला ह। ट्रिपल कैमरा तीनों भूँझ जबर दस निकलने वाले और यह समझ लोग कि तभाही मचा सकता है कहीं इसा हो सकता है पर मुझे नहीं लगता है यहांगा यानी नो नौच नहीं रहेगी सिफ डारेक्ट निकलेंगा वह बहर कैमरा इसावास से तो यह होगी कैमरा की बात अब बात कर लेते रहाम और स्टोरेज की मामले में अच्छा है इसने बस अगर साथी साथ वन प्लस ने अगर 3GB 4GB 6GB और अगर निकाल दिया रहता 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 रहाम वाला तो यह अलग बात होई गए रहती पर ऐसा कुछ वन प्लस ने अभी तक किया नहीं है कि कुछ ऐसा हो सके बात कर लेते कि हमें इसमें बैटरी लाइफ कैसी देखने मिलेगी बैटरी इसना को देखने मिलेगी 4000 mh की बैटरी विट 44 वाट का डैस्ट चार्जिंग कि सपोर्ट और यह भी यानि लगबा कहीं नहीं फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता यह फोन चारहजार मेंच की अच्छी खासी बैटरी है और इसमें भी तक यह भी पता नहीं चला है कि एड़फून जैक रहेगा कि नहीं कि टाइप से रहेगा कौन सा रहेगा मुझे तो नहीं लगता है यह 594 दिखा रहा है पिछले वन प्लस से लगबागे 30 से 35 डॉलर थोड़ा महंगा है अब अप्ग्रेड किया थोड़ा महंगा हो गई होगा प्रोसेसर बहुत अच्छा देखने मिल रहे है इसमें आपको लेटेस प्रोसेसर है अच्छा कैमरा है सब कुछ परफेक्ट है अ अब प्राइस 594 डॉलर बता रहा है अब इंडियन रुपिस के साब से कर सकते कि क्या रेंज आ सकती है इसके अभी लगबाग 72-73 रूपिस चल रहा होगा पर डॉलर इंडिया के अंदर तो आप रेट अजिम कर सकते कि क्या रेट हो सकती है पर मैं यहाँ पोल में कोशन दे सब्सक्राइब करना मत बुलिए और एक लाइक तो बन टाइब बन प्लस लेवर्स के लिए तो एक लाइक करना मत बुलिए